गुद मॉरिंग इस्टुडेंट वेलकम टू आशन एस्टल इंग्लिश स्कूल एंड गुद शेपड एजकेशन सेंटर आई एम आश्यागनोत्री आई विल टीच यू कंप्यूटर ऑनलाइन क्लास फॉर क्लास फॉर्ट इस्टुडेंट आप लोगों का सेकेंड चैपकर च ृ इस्टुडCR gude अठ वेलकर, इस्टूपरफूल आइ Stitch ऑनश्या निट्मिट्र ऑनलाइन ग्रांब्श ऑनलाइन निट्टेशन एप्यडापरे इनक्टिसटसं एंड ग्र्णियर ग्रफिक्स 501. ृ 지 contest ऑनलाइन एपॉर्टिसंट क्लाइन एंज मैं इंक्ले इ यह पहली बार 1960 में जारी किये गये थे इस समय के अन कंप्यूटरों की तुलना में इनके छोटे आकार के कारण इनको मिनी कंप्यूटर का ना मिला यह कंप्यूटर की तुलना में अधिक सक्साली है और एक समय में एक से अधिक यूजर वर्क कर सकते हैं मिनी कंप्यूटर में लाज स्टोरेज कापासिटी होती है मिनी कंप्यूटर आर यूज वाराइटी आफ अप्लिकेशन फार एक्जाम्पिल कंप्यूटर एड़े डिजाइन साइंस्टिफिक रिशर्च एयर टिकर रिजर्वेशन बैंकिंग एटिसी मिनी कंप्यूटर का यूप्योग विविन प्रकार के अन्प्योग के लिए किया जाता है जैसे कंप्यूटर एड डिजाइन साइंटिस्ट रिशर्च के लिए हवाई टिकर अर एक्शन बैंकिंग आदि के लिए इसका यूज किया जाता है The capabilities of mini computer are somewhere between mainframe and PCs That is why mini computer are also called mid-range computer एक mini computer की छमता है mainframe और PCs के बीच होती है इसलिए mini computer को mid-range computer भी कहा जाता है The first popular mini computer was the PDP-8 launch in 1965 पहला लोगप्री mini computer 1965 में launch किया गया था इसका नाम है PDP-8 Next is mainframe computer The largest type of computer is common use is the mainframe Mainframe computers have very high storage capacity They process large amount of data at very high speed Mainframe computers are used by large organizations like insurance companies, airlines, government, department, etc. They are used as specialized servers These computers need low temperature and special desk-free room Names computers are terminals are connected with a mainframe computer The data of all the connected computers is stored in the act of the main machines for all computers आम उप्योग में सबसे बड़े प्रकार का computer mainframe है Mainframe computer में storage capacity बहुत अधिक होती है ये बहुत अधिक गति से बड़ी मात्रा में data प्रोसेस करते हैं Mainframe computer का उप्योग बीमा कंपनियों, airlines, सरकारी विवागों, आधि जैसे बड़े संगटनों दारा किया जाता है इनका उप्योग विशेज server के रूप में किया जाता है इन computer को कम तापमान और विशेज desk-free room में किया सकता होती है कई computer या terminal एक mainframe computer से जुड़े होते है mainframe computer सभी जुड़े हुए computer या terminal का data इसको इसमें संग्रीद किया जाता है ये सभी computer के लिए मुक मसीन के रूप में कार करते है ये देखे mainframe computer है ये लिए पुड़े जाता है Supercomputer Supercomputer are the most powerful computer and physically they are largest the storage capacity of this computer is much more than macro, mini, mainframe and workstation computers सूपर कंप्यूटर आज़ फ़ास्टेस ऑफ और और फिजिकली यह सबसे बड़े हैं इन कंप्यूटरों की स्टोरेज कैपैसिटी माइक्रो मिनी मेंट फ्रेम और वर्क स्टेशन कंप्यूटरों की तुलना में बहुत अधिक हैं सूपर कंप्यूटर सबसे तेज होते हैं और सेकेंड के भीतर भारी मात्रा में डेटा संग्राइद कर सकते हैं यूज बड़े slightly new और बिमड़ेरों कने यूचन हैं था antफे सबस्टेशन की में अधिक सोब्सिबरों छो आले मेरें था इन कांप्यादी अभीति एल्याची मार्प फॉर्कास्ट नुकलर साइंस्टिफिक रिज्रस एटीसी अतिदिक गर्ना सुपर कम्पीटर की गती बड़ी अधिक और अतिदिक जेटिल समस्याओं से निबटने के लिए निश्करी होती है जिने अतिदिक गर्ना सक्ति की आफशकता होती है इनका उपयोग जेटिल अनपयोगों जैसे सुपर सोनिक, एर्ट्राफ्ट, वैदर फॉर्कास्टिंग, नुकलर साइंस्टिफिक रिचर्स आधी डिजाइन करने में किया जाता है इनका उपयोटर और इसकी एक्सराइज और कोशिन आंसर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करते हैं See you tomorrow next class. Bye. Thank you.